C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वरा प्रस्तुते कक्षा 8 की हिंदी की पाठे पुष्तक वसंत में संकलित एक पाठ की ध्वनी प्रस्तुती पाठ का शीर्शक है बस की यात्रा हम पाँच मित्रों ने तै किया के शाम चार बजे की बस से चले पन्ना से इसी कमपनी की बस सतना के लिए घंटे भरबाद मिलती है जो जबलपुर की ट्रेन मिला देती है सुबह घर पहुँच जाएंगे हम में से दो को सुबह काम पर हाजिर होना था इसी लिए वापसी का यही रास्ता अपनाना जरूरी था लोगों ने सलाह दी के समझदार आदमी इस शाम वाली बस से सफर नहीं करते क्या रास्ते में डाकू मिलते हैं? नहीं बस डाकिन है बस को देखा तो श्रद्धा उमर पड़ी हो वयो व्रद्ध थी सदियों के अनभव के निशान लिये हुए थी लोग इसलिए इससे सफर नहीं करना चाहते कि व्रद्धा वस्था में इसे कश्ट होगा ये बस पूजा के योगी थी उस पर सवार कैसे हुआ जा सकता है? बस कम्पनी के एक हिस्सेदार भी उसी बस से जा रहे थे हमने उनसे पूछा ये बस चलती भी है? चलती क्यों नहीं है जी? अभी चलेगी? हमने कहा जी वही तो हम देखना चाहते हैं अपने आप चलती है ये? हाँ जी और कैसे चलेगी? ख़जब हो गया ऐसी बस अपने आप चलती है? अले बस चलाओ ना भाई क्या हो गया? हम आगा पीछा करने लगे डॉक्तर मित्र ने कहा दरो मत चलो बस अनुभवी है नई नवेली बसों से ज्यादा विश्वस्निय है हमें बेटों की तरह प्यार से गोद में लेकर चलेगी हम बेट गए जो छोड़ने आए थे वो इस तरह देख रहे थे जैसे अंतिम विदा दे रहे है उनकी आखें कह रही थी आना जाना तो लगा ही रहता है आया है सुझ जाएगा राजा, रंग, फकीर आदमी को कूच करने के लिए एक निमित चाहिए टेसर टेसर लिए कर देखें आहहहँ अजिन शच मुझ अप्टाट हो गया चली तैज अरफ है अश्क्युम्द के अश्क्यू तेरी बस ही एंजिन है और हम एंजिन के भीतर बैठे हैं। काच बहुत कम बचे थे। जो बचे थे उनसे हमें बचना था। हम फोरण खिड़की से दूर सरग गए। एंजिन चल रहा था। हमें लग रहा था कि हमारी सीट के नीचे एंजिन है। बस सच मुच्चल पड़ी। और हम ही लगा कि ये गांधी जी के असहयोग और सविनय अवग्या अंदुलनू के वक्त अवश्य जवान रही होगी। उसे ट्रेनिंग मिल चुकी थी। हर हिस्सा दूसरे से असहयोग कर रहा था। पूरी बस सविनय अवग्या अंदुलन के दौर से गुशर रही थी। सीट का बॉडी से असहयोग चल रहा था। कभी लगता सीट बॉडी को छोड़ कर आगे निकल गई है। कभी लगता कि सीट को छोड़ कर बॉडी आगे भागी जा रही है। आट-दस मील चलने पर सारे भेद भाव मिट गए। यह समझ में नहीं आता था कि सीट पर हम बैठे हैं या सीट हम पर बैठे हैं। एक आएक बस रुख गई। मालूम हुआ कि पैट्रोल की टंकी में छेद हो गया है। ड्राइवर ने बाल्टी में पैट्रोल लिकाल कर उसे बहल में रखा। और नली डाल कर एंजिन में भेजने लगा। अब मैं उम्मीद कर रहा था कि थोड़ी देर बाद बस कंपनी के हिस्सिदार एंजिन को निकाल कर गोद में रख लेंगे। और उसे नली से पैट्रोल पिलाएंगे। जैसे मा बच्चे के मुह में दूद की शीशी लगाती है। बस की रफतार अब पंदर हैं बीस मील हो गई थी। मुझे उसके किसी हिस्से पर भरोसा नहीं था। ब्रेक फेल हो सकता है। स्टीरिंग टूट सकता है। प्रकृती के द्रेश्य बहुत लुभावने थे। दोनों तरफ हरे भरे पेड थे जिन पर पक्षी बैठे थे। मैं हर पेड को अपना दुश्मन समझ रहा था। जो भी पेड आता डर लगता कि इससे बस टकराएगी। वो निकल जाता तो दूसरे पेड का इंतिजार करता। जील दिखती तो सोचता कि इसमें बस गोता लगा जाएगी। अरे ट्राइवर साब क्या हुआ फेलो। एक आ एक फिर बस रुकी। जालो रोज कि मुझ करोगे। यह रवाई से खटा रहा है। ड्राइवर ने तरह तरह की तरकी बेकी। पर वो नहीं चली। सविनय अवग्या आंदूलन शुरू हो गया था। कंपनी के हिस्सिदार कह रहे थे। बस तो फर्स क्लास है जी। यह तो इतिफाक की बात है। कंपनी हो रही है बहुत। शीन चांदनी में व्रेक्षों की चाया के नीचे वो बस बड़ी दैनिये लग रही थी। लगता जैसे कोई वृद्धा ठक कर बैठ कई हो। हमें गलानी हो रही थी कि बेचारी पर लदकर हम चले आ रहे हैं। अगर इसका प्राणांत हो गया तो इस बियाबान में हमें इसकी अंतियश्टी करनी पड़ेगी। हिस्सेदार साहब ने इंजन खुला और कुछ सुधारा। बस आगे चली। उसकी चाल और कम हो गई थी। धीरे धीरे वृद्धा की आखों की ज्योती जाने लगी। चांदनी में रास्ता टटोल कर वो रिंग रही थी। आगे या पीछे से कोई गाड़ी आती दिखती। तो वो एकदम किनारे खड़ी हो जाती और कहती। निकल जाओ बेटी, अपनी तो वो उम्र ही नहीं रही। एक पुलिया के ऊपर पहुचे ही थे। एक टायर फिस करके बैठ गया। वो बहुत जोर से हिल कर थम देई। अगर स्पीड में होती, तो उचल कर नाले में गिर जाती। मैंने उस कंपनी के हिस्सेदार की तरफ पहली बार शद्धा भाव से देखा। वो टायरों की हालत जानते हैं। फिर भी जान हतेली पर लेकर इसी बस से सफर कर रहे हैं। उत्सर्ग की ऐसी भावना दुरलब है। सोचा, इस आदमी के साहस और बलिदान भावना का सही उपयोग नहीं हो रहा है। इसे तो किसी क्रामतिकारी आंदोलन का नेता होना चाहिए। अगर बस नाले में गिर पड़ती और हम सब मर जाते तो देवता बाहें पसारे उसका इंतजार करते। कहते वो महान आदमी आ रहा है जिसने एक टायर के लिए प्राण दे दिये। मर गया पर टायर नहीं बदला। दूसरा घिसा टायर लगाकर बस फिर चली। अब हमने वक्त पर पन्ना पहुचने की उमीद छोड़ दी थी। पन्ना कभी भी पहुचने की उमीद छोड़ दी थी। पन्ना क्या कहीं भी कभी भी पहुचने की उमीद छोड़ दी थी। लगता था जिन्दगी इसी बस में गुजारनी है और इससे सीधे उस लोग को प्रयान कर जाना है। इस पृत्वी पर उसकी कोई मंजिल नहीं है। हमारी बेताबी तनाव हत्म हो गया। हम बड़े इत्मिनान से घरू की तरह बैठ गए। चिन्ता जाती रही। हसी मजाक चलू हो गया। कैसे हैं आप। आपने कभी इतनी सौभाग्यशाली बस में सफर किया है। आज हम दोनों कर रहे हैं। बहुत आनन्दा रहा है। अच्छा लग रहा है। बस की यात्रा। अभियाव सुन रहे थे ये कारिक्रम। विशे संयोजन प्रमोत कुमार दूबे। नर्मान संचालन प्रभुदय अलखटर। आलेक हरी शंकर परसाई। कलाकार नीरश शर्मा विद्याभूषण और अशोक मलकानी, तक्नीकी नियंत्रण सतीश लाडे, ध्वन्यंकन अमिता भट्टी, बटिला एंगलेंग्दो, नर्मान सहयोग दावदयाल चत्रुवेदी, तथा नर्मान एवं प्रस्चुती वंदना अरिमर्दन। करता है करता है